Hello everyone, welcome to this amazing platform of our channel Panacea for Competitive Examinations and I am Piyush. तो इस पर्टिकुलर सेशन में हम बात करेंगे कि अभी आपका जो F C I A G three की वैकेंसीज़ हैं ये रिवाइज हुई हैं, यानी कि कुछ वैकेंसीज़ कहीं पे बढ़ी हैं, मोस्ट प्रोबेबली बढ़ी बढ़ी हैं, एक आधा वैकेंसी कोई कम हुई है। देखते हैं कौन कौन से जोन में कौन सी वैकेंसीज़ का आपका जो रिवाइज्ड नोटिस है वो आया है, है ना। और इनको हम एक बार मैच भी करेंगे, जैसे ये रिवाइज वैकेंसी वाला नोटिफिकेशन है और ये है आपका पहले कितनी वैकेंसीज थी, यानी कि जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन आया था ना स्टार्टिंग में इसका, तो कितनी आपकी वैकेंसीज नोटिफाइड थी, तो एक बार आप कंपेयर भी यहाँ पे आराम से कर पाओगे, है ना। तो देखते हैं फटाक से। तो एक बार तो ये रिवाइज नोटिफिकेशन पे चलते हैं, यानी कि जो रिवाइज्ड वैकेंसीज आई हैं, ये कॉरिजेंडम है आपका, आपको दिख ही रहा होगा, ठीक है, कॉरिजेंडम नंबर वन है। और देखो अब यहाँ पे अगर हम एन आर जोन की बात करें, यानी कि जो नदर्न जोन है बेसिकली, तो नदर्न जोन में आपका ए जी थ्री जनरल की वैकेंसीज अभी टोटल आप देखोगे तो फोर सिक्सटी टू दिखेगा। और अगर हम पिछली नोटिफिकेशन यानी कि जो मतलब ऑफिशियल नोटिफिकेशन में दे रखी थी ए जी थ्री नॉर्थ जोन की वैकेंसी, वो थी फोर सिक्सटी थ्री, यानी कि एक वैकेंसी कम हुई है। अब ये कैटेगरी वाइज किसी में हुई होगी, यू आर की कितनी है वन एट्टी नाइन है, यहाँ भी यहाँ वन नाइन्टी है ना, यानी कि यू आर की जो है एक वैकेंसी यहाँ पे उड़ा दी गई है। तो यही चीज़ है, मतलब उड़ा क्या दी गई है वो यहाँ पे पी डब्ल्यू बी डी वाले कैंडिडेट में यहाँ वहाँ कहीं गई होगी या फिर इन्होंने हटा दी होगी एक। अगर हम ए जी थ्री टेक्निकल की बात करें एन आर नॉर्दर्न जोन से तो सिक्स ज़ीरो नाइन है, और वही अगर हम टेक्निकल यहाँ पे देखते हैं तो टेक्निकल वाली है आपकी यहाँ पे सिक्स वन वन, ठीक है। तो ये क्या है वैकेंसीज, दो वैकेंसी तो यहाँ पे डिक्रीज़ हुई है, वन वैकेंसी यहाँ पे डिक्रीज़ हुई है, तो ये है सिनारियो। सदर्न जोन की बात करते हैं तो ये अकाउंट्स में इनकी टोटल वैकेंसीज अभी इन्होंने वन ज़ीरो एट बताई हैं। सदर्न जोन में चलेंगे भैया, आ जाओ नीचे आते हैं। अकाउंट्स वाला देखो, अकाउंट्स वाले की यहाँ पे वैकेंसी है वन ज़ीरो सेवन, ठीक है। तो वन ज़ीरो सेवन पहले नोटिफाई की गई थी, अब यानी कि यहाँ पे प्लस वन हुआ है टोटल वैकेंसी में। देख लेना आप कौन सी कैटेगरी में ये प्लस वन वैकेंसी इन्होंने करी है। टेक्निकल की देखोगे तो पहले टू फिफ्टी सेवन थी, ये पहले वाली है टू फिफ्टी सेवन और अभी है टू फिफ्टी नाइन, यानी कि यहाँ पे प्लस टू हुआ है। और अगर हम ए जी थ्री डिपो की बात करें तो फोर थर्टी सेवन अभी इन्होंने नई, यानी कि कॉरिजेंडम है आपका, और पुराना वाला अगर हम डिपो देखें तो फोर थर्टी फाइव है, है ना, फोर थर्टी फाइव है, तो यहाँ पे भी आपका प्लस टू हुआ है। तो सदर्न जोन में तो सारी के सारी वैकेंसीज प्लस में गई हैं, नदर्न जोन में ज़रूर आपका माइनस वन माइनस टू हो गया। अब ईस्ट जोन में देख लो ऐसे ही, ईस्ट जोन में अगर हम टेक्निकल की बात करें तो ए जी थ्री टेक्निकल में टोटल वैकेंसीज अभी वन नाइन्टी थ्री दिखा रहा है। और अगर आप यहाँ थोड़ा सा नीचे आ जाते हैं तो इसमें आप अगर टेक्निकल में देखोगे तो पहले कितना था वन नाइन्टी फोर, कौन सा जोन है यार, ये है अपना ईस्ट जोन है ना। तो ईस्ट जोन में वन नाइन्टी थ्री अभी दिखा रहा है और पहले कितना था, पहले वन नाइन्टी फोर था, तो वही माइनस वन एक वैकेंसी कहीं की उड़ाई गई है। और डिपो की बात करें तो टू एट्टी टू है ईस्ट जोन में और पहले कितनी थी? 283 थी, तो माइनस वन आपकी एक वैकेंसी यहाँ पे हुई है। जबकि कैटेगरी टू वाले में तो क्या हुआ था, सारी की सारी वैकेंसी प्लस होके आई थी, लेकिन यहाँ पे देखा जा रहा है ए जी थ्री में कहीं कहीं माइनस वन माइनस वन जो है वैकेंसीज आपकी हुई हैं। अगर वेस्टर्न जोन की बात करें तो भैया वेस्टर्न जोन में जनरल में है fifty ninety three vacancies as of now. Western zone पे चलते हैं भाई, चलो वेस्टर्न जोन पे जनरल की बात करेंगे तो नाइन्टी टू वैकेंसीज जो है पहले नोटिफाई की गई थी और अभी ये हो गई है 93, तो यानी कि ये प्लस वन ही हुआ है। हाँ, तो प्लस वन आपकी वैकेंसी जो है वेस्ट जोन में हुई है। और अगर हम टेक्निकल की बात करें तो ये टोटल वैकेंसी थी अभी अभी 298 है और पहले जो है टेक्निकल में इसमें 296 थी, यानी कि प्लस टू हुआ है, ठीक है। तो ये कहानी आपको बेसिक बेसिक सी दिख गई होगी। अभी इससे ज़्यादा कुछ कट ऑफ पे फ़र्क पड़ेगा नहीं, because वह एक दो वैकेंसी एक दो वैकेंसी इधर उधर जाने से कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है ज़्यादा, because वो कैटेगरी वाइज भी एडजस्ट हो जाएगा। और अच्छा, अब एक बच्चा मुझसे पूछ रहा था कि सर अगर यहाँ पे जैसे इन्होंने एनआर में चेंज किया है कि ये एनआर में जनरल का दे दिया, टेक्निकल का दे दिया, इसके अलावा जो वैकेंसीज थी अकाउंट वाली हो गई या फिर डिपो वाली हो गई, इनके बारे में नहीं दिया, तो उसका क्या मतलब है? तो उसका मतलब ये है कि उनमें कोई भी चेंजमेंट नहीं हुआ है। अभी इसमें जो भी चेंजमेंट वाली वैकेंसीज थी वो कॉरिजेंडम का मतलब क्या होता है, सिर्फ उस चीज़ के बारे में बात की जाती है जहाँ पे कोई चेंजमेंट किया हो उन्होंने पहले दी गई नोटिफिकेशन में, ठीक है। Because vacancies जो भी होती हैं वो टेंटेटिव होती है, फिर कोई भी नोटिफिकेशन होती है वो अपने आप में क्या होती है, टेंटेटिव, ठीक है। तो जब तक आपका फाइनल सिलेक्शन नहीं हो जाता सारी की सारी चीज़ें टेंटेटिव हैं। और अभी भी ये क्या है आपका नंबर ऑफ वैकेंसीज में vary as per the administrative exigencies of FCI, ठीक है। तो वैसे अब ज़्यादा चांसेस तो है नहीं अब, क्योंकि because जो चेंजमेंट होना होता है वो आपका प्री के रिजल्ट के पहले ही हो जाता है। तो ये जो भी आपके चेंजमेंट वगैरह थे वो मोस्टली हो गए हैं। और अब आपका ट्वेंटी फर्स्ट को I guess इसका लास्ट पेपर है, ट्वेंटी नाइन को आपका कैटेगरी टू का मेंस है। तो ये सारी की सारी चीज़ें हैं। देखो जिनका ट्वेंटी वन को अभी हो जाएगा ना, फिर मैं मेंस के लिए आपका स्ट्रेटेजी बताऊंगा कि मेंस के लिए हमें किस तरीके से जाना है। गोल्डन बुक में आपको जो जीके की गोल्डन बुक है उसमें ऑलरेडी फ़ेज़ टू तक की चीज़ें अपलोडेड हैं। जनरल साइंस में ज़रूर अभी आपका उसमें आ, ये अपलोड होना है अपना जो क्यू एन ए मॉड्यूल्स हैं फ़ेज़ टू वाले, ठीक है। तो ये क्यू एन ए मॉड्यूल्स भी ऐड हो जाएंगे उसमें, और कैसे क्या पढ़ना होगा वो भी मैं आपको जो है इसमें स्ट्रेटजी वाली वीडियो में बता दूंगा। और अभी ये ट्वेंटी नाइन को कैटेगरी टू का एग्जाम होगा, इसको भी हम एक बार ऑब्जर्व कर लेंगे कैसे क्या क्वेश्चंस आ रहे हैं। मेंस का एग्जाम ही है इसका ये भी, ठीक है। तो उसमें से अगर मुझे कुछ आउटपुट निकलेगा तो वो डाल दूंगा। फिलहाल एज ऑफ now कुछ भी ऐसा नहीं है जो इससे अलग आ रहा हो, तो आपको यही सारी चीज़ें करनी है। एंड uh, जिनको गोल्डन बुक के बारे में नहीं पता वो डिस्क्रिप्शन को देखो, उसमें आपको एक वीडियो की लिंक मिलेगी, जाके आप उसको देखना तो आपको पता चलेगा गोल्डन बुक कैसे क्या उसको एक्सेस करना होता है, क्या है हमारे पास। एंड बस इस सेशन को यहीं पे एंड करूँगा। टारगेट वाइज जो अपना है स्टडी ऐप के अंदर जो आपको टारगेट वाइज दिए जा रहे थे फेज़ वन के लिए, वो फेज़ टू के लिए भी एक बार मैं सोच रहा हूँ स्टार्ट करा दूंगा। पहले ये सबका एग्जाम हो जाए एक साथ।
है ना। फिर आपका जो भी एक साथ होगा टारगेट वगैरह वो हम यहाँ पे ऐप के अंदर कर रहे होंगे। एंड uh, दूसरा कोई अगर आपको डाउट वगैरह है तो कमेंट सेक्शन में डाल देना। और I guess सबका पेपर ठीक ठाक गया होगा, तो अब बिल्कुल आपको फ़ेज़ टू के लिए लगना है, because next month से ही आपका क्या है uh, जो फ़ेज़ टू का एग्जामिनेशन है वो स्टार्ट हो जाएगा बाय the end. And uh, बस अच्छे से पढ़ाई करते रहो यार, आगे बढ़ो। कोई डाउट होता है तो पूछो। और इवन जो आपका पॉलिटी का पॉलिटी वाला चीज़ है ना, आपकी गोल्डन बुक में ये ऐड करवा दी जाएगी, जिससे कि आप अदर एग्जाम्स के लिए भी प्रिपेयर कर पाओ, because अभी कई सारे एग्जाम है लाइन में। अभी जैसे कि आपका एसएससी का टीयर टू होगा जो मेंस वाला, अभी आपका एक मेंस होना है ना सीजीएल वाला, फिर आपका सीएचएसएल का एग्जाम होगा उसका मेंस होगा, एमटीएस का एग्जाम होगा। तो एसएससी वाले एग्जाम भी बहुत सारे पाइपलाइन में अभी ना दुनिया जहान के एग्जाम होने वाले हैं ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में। इसके बाद क्योंकि आपको ज़्यादा कुछ बचेगा नहीं, ठीक है, जो भी है ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में ही ले जाओ, तो अच्छे से मेहनत करो। एंड बस फिलहाल इस सेशन को यहीं पे मैं एंड करता हूँ। कोई अगर डाउट हो तो पूछ लेना, ठीक है। Thank you so much, God bless you all, take care and bye bye.